नमस्कार दोस्तों रेकादस ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है आसा करते हूँ आप सब अच्छे होंगे फ्रेंट्स आज में आप लोग के साथ खर्बुजे के बीच से सर्वत बनाना बताएंगे इस तरीके से आप एक बार ये सर्वत बना के जरूर पीजिएगा बहुत ही टेस्टी लगता है ये पीने में तो चलिए देरिना करते हैं रेसिपी सुरू करते हैं तो आज का वीडियो तोड़ा सभी अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में मेरे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से शेयर कीजिएगा तो चलिए सुरू करते तो आज के खर्बुजे के बीच से बनाएंगे हम सर्वत तो इसके लिए मैं यहाँ पे ले लिया है दो खर्बुजाँ आप दो की जगा एक भी ले सकते हूँ क्लिए है तो सबसे पहले हम खर्बुजे को काट लेंगे तो देखें बीच से हम इस तरीके से इसी अलग कर देंगे तो दूसरा भी हम काट लेंगे ले लेंगे हम मिक्सी के जार और खरबुजे के बीज को हम इस तरीके से चम्मच की मदद से निकाल लेंगे देखें डाल देंगे मिक्सी के जार में देखे, तो चारों पीस के मैंने बेज निकाल लिया है, खर्बुजे को हम साइड में रख देंगे, इसमें हम डालेंगे दो बड़े चमच के चीनी, मीठास अब अपने हिसाब से यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हो, साथी हम डालेंगे यहाँ पे आदा चमच काला नमक, काला नमक से बहुत ही अच्छा टेस्ट आते है, देखे, आदा चमच डाल दिया, डालेंगे हम छे साथ पुदिना के पत्ते, डालेंगे हम यहाँ पे बहुत ही क्रीमी फ्लेवर के लिए दो चमच पावडर मिल्क, यह ऑप्सेनल है, अगर आपके पास है, तो आप डालिएगा, नी तो स्कीप कर सकते हो, तो दो चमच हम डाल देंगे, साथी हम डालेंगे यहाँ पे एक ग्लास पानी, ठंडा पानी डालेंगे हम यहाँ पे एक ग्लास, जार को हम बंद करेंगे, और अच्छे से हम एक मिनिट के लिए चला लेंगे, एक मिनिट मैंने मिक्सी में चला लिया है, और हमारे बहुत ही टेस्टी, खर्भुजे के बीज का सर्वद बन के तयार है, अब हम इसे चान लेंगे, जो भी बीज है, वो उपर आजाएगा चन चनी में, तो एक चम्मच की मदद से हम इस तरीके से एक बार चला लेंगे, और दीखे, जो बीज है, वो चनी में ही रह गया हमारा, और दीखे, बहुत ही टेस्टी हमारे सर्वद बन के तयार है, अब हम इसे एक ग्लास में टांस्फर कर लेंगे, तो फिर्ट्स इस तरीके से आप ये हेल्दी सर्वद बना के जरूर देखेगा, उम्मीद है आप सभी को पसंद आएंगे, तो इसे बनाएं पीजे, फिर मुझे बताएं कि आप लोग को कैसा लगा, उपर से आइस क्यूब डाल देंगे हम, तो फिर्ट्स इस तरीके से आप ये सर्वद बना के जरूर देखेगा, उम्मीद है आप सभी को पसंद आएंगे, तो इसे बनाएं पीजे, फिर मुझे बताएं कि आप लोग को कैसा लगा, अच्छा लगे तो लाइक कॉमेंट के साथ दोस्त में सेयर कीजेगा, और मेरे चैनल में अगर आप नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, तो नए वीडियो के साथ हम फिर से मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखेगा और चेरेपया में साथ स्माइल रखेगा,